जय श्री कृष्ण। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? आई होप आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी अपनी गार्डनिंग अच्छे से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं विंटर प्लांट्स के बारे में, क्योंकि सभी जो है समर सीजन्स की तैयारी में लगे हुए हैं और मैं खुद भी समर सीज़न की तैयारी में लगी हूँ, जैसे repotting, transplantation, seed sowing, cutting, pruning, खाद देना और अदर फर्टिलाइज़र जो भी माइक्रो न्यूट्रिएंट वाले होते हैं वो सभी प्रोवाइड कराना पौधों को। तो इन सब के बीच क्या हम विंटर प्लांट्स को भूल सकते हैं? बिल्कुल नहीं, क्योंकि ये अभी अप्रैल तक अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। और डायंथस और गजानिया, जरबेरा, ये तो बहुत ही हार्डी प्लांट्स हैं, बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे। हाँ, कैलेंडुला और जो पिटूनियाज हैं इनके बारे में कह सकते हैं कि ये मार्च के महीने में मोस्टली सर्वाइव करे या ना करे, लेकिन फिर भी आज कुछ फर्टिलाइज़र्स के नाम बताऊंगी मैं आपको। अगर आप वो इन पौधों को प्रोवाइड करवा देते हैं तो मे बी ये प्लांट्स आपके अप्रैल तक बहुत अच्छे से फ्लावरिंग कर सकेंगे। लेकिन मई के महीने में बिल्कुल भी इनसे उम्मीद मत कीजिएगा कि ये आपको फ्लावरिंग करके दे। तो उसके बाद तो आपको इनको स्टोर करके रखना है, यानी कि सेव करके रखना है। तो फ्रेंड्स, कलांचो वगैरह ये सब आप अभी भी प्रोपागेट कर सकते हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। और आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, वीडियोस देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे हैं, तो फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, क्योंकि गार्डनिंग से रिलेटेड ही वीडियोज़ मैं लेकर के आती हूँ और आपको भी गार्डनिंग से रिलेटेड वीडियोज़ ही देखना पसंद है। तो आ, उसके लिए आपको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना पड़ेगा। और जब आप बेल आइकन ऑल पे प्रेस करेंगे ना, तो जो मेरी वीडियो होगी जो दोपहर में दो बजे आती है वो डायरेक्टली आप तक पहुंच पाएगी और आप मेरे वीडियो को सबसे पहले देख पाएंगे। तो फ्रेंड्स, समर सीज़न की तैयारी में विंटर प्लांट्स को मत भूल जाइए, क्योंकि ये अभी बहुत अच्छे से अब अब अच्छे से बहुत फ्लावरिंग करने वाले हैं। और जो ज़्यादा ठंडे प्रदेश हैं वहाँ पर भी ये बहुत अच्छे से फ्लावरिंग करेंगे, क्योंकि अब वहाँ पर भी जो थोड़ी धूप अच्छे से निकलने लगेगी। और जो नॉर्मल जैसे मध्य प्रदेश, राजस्थान वगैरह जो थोड़े मीडियम ठंड वाले इलाके हैं, जहाँ पर अब थोड़ी थोड़ी गर्मियाँ दोपहर में देखी जा रही हैं, रात और सुबह के अलावा, तो दोपहर में गर्मियाँ थोड़ी ज़्यादा देखी जाने वाली है। तो ऐसा सेमी शेड जगह आप इसे रख दीजिए। फिलहाल मैंने तो फुल सनलाइट में रखा है, क्योंकि मेरे यहाँ एक शेड है और उस शेड की वजह से इनके ऊपर शाम तक आते आते इनके ऊपर शेड आ जाता है। तो ऐसी जगह प्लेस कीजिए कि कम से कम पाँच घंटे की धूप इनको मिल जाए। तो गजानिया, जरबेरा बहुत अच्छे से है ना बडिंग कर रहे हैं, यानी कि बर्ड्स बना रहे हैं और कलियां बहुत बढ़िया खिल खिल के आ रही हैं। और फ्रेंड्स, इनको हम ना भूलें उस वजह से यहाँ पर जैसे ही हम लोग समर सीज़न की तैयारी कर रहे हैं तो उसमें हम क्या कर रहे हैं, ह्यूमिक एसिड जो होता है वो हम अपने प्लांट्स को प्रोवाइड करा रहे हैं जो पुराने प्लांट्स हैं, जिससे क्या होगा कि आपके जो पुराने प्लांट्स की पत्तियां पीली हो गई है, झड़ गया है प्लांट, तो उन सबको ह्यूमिक एसिड की वजह से एक बूस्ट मिलता है और पत्ती रीग्रो होती है और पत्तियां फिर से उसी तने पर बहुत ही हरी भरी पत्तियां आने लगती है। तो एक तो ह्यूमिक एसिड आप अप्लाई कीजिए। कैसे करेंगे आप अप्लाई?
ह्यूमिक एसिड आपके किचन में कहाँ कहाँ कौन सी चीज़ों में मिलेगा? एक तो कॉफ़ी में मिल जाएगा और एक आपको चाय पत्ती के पानी में मिल जाएगा। आप सभी लोगों को पता है, आपको उबाल करके, ठंडा करके, छान करके अपने प्लांट में डबल पानी में मिक्स करके उस पानी को दे देना है। आप अपने प्लांट्स के हिसाब से वो रेशियो रख लीजिएगा। कितने प्लांट्स है आपके पास तो पानी का रेशियो, जैसे एक लीटर पानी अगर आपने चाय पत्ती का बॉईल किया है तो उसमें एक लीटर और मिक्स करके, और आठ इंच का गमला है तो आधा मग पानी दे दीजिए, और अगर एक इंच का दस इंच का गमला है तो पूरा मग पानी दे दीजिए। मग जो होता है एक फिक्स उसका मेजरमेंट होता है। और ह्यूमिक एसिड अप्लाई करने के बाद आप इनमें फिर से डीएपी अप्लाई कीजिए। अब मैं ये सारी चीज़ें क्यों बता रही हूँ, क्योंकि अभी क्या है, मौसम जैसे ही चेंज होता है ना तो पौधों को एक्स्ट्रा केयर की ज़रूरत पड़ने लगती है। तो जब भी चाहे विंटर प्लांट्स हो, चाहे समर प्लांट्स हो, चाहे पेरेनियल प्लांट हो, चाहे किसी भी तरीके का प्लांट हो, जैसे ही मौसम चेंज होता है आप ह्यूमिक एसिड उसमें ज़रूर अप्लाई कीजिए। ह्यूमिक एसिड आपको मार्केट में केमिकली भी मिल जाएगा, केमिकली तो और केमिकली भी और ऑर्गेनिकली भी मिलता है। मैं ऑर्गेनिकली ह्यूमिक एसिड का उपयोग करती हूँ, लेकिन अगर आप चाहें, आपके पास थोड़े से प्लांट हैं, ज़्यादा प्लांट नहीं है, तो आप चाय पत्ती के पानी का उपयोग कर लीजिए, बहुत बढ़िया रिजल्ट उसके मिलते हैं। डीएपी के दाने, आठ दस दाने अपने जो प्लांट की मिट्टी में दबा दीजिए, बहुत अच्छे से अप्रैल तक ये फ्लावर जो है आपको मिलते रहेंगे विंटर प्लांट से। तो इनको आप बिल्कुल नकारिए मत, ऐसा ना हो कि समर सीजन की तैयारी में आप इस प्लांट को, इन प्लांट्स को भूल ही जाएं। तो अभी खाद पानी और दीजिए इनको। आप अगर डीएपी अप्लाई कर दिया है, आपने ह्यूमिक एसिड दे दिया है, तो एक हफ्ते बाद आप कंपोस्ट दे दीजिए, या आप जो नीम खली, सरसों, माफ़ कीजिए नीम खली तो नहीं, सरसों खली का जो भी आप फर्टिलाइज़र लिक्विड भी बनाते हैं तो वो भी अभी आप लिक्विड दे सकते हैं, लेकिन अर्ली मॉर्निंग दीजिएगा, क्योंकि धूप जो आती है वो बारह एक बजे तक आती है, तो दस बारह ग्यारह बजे तक आप खाद मत दीजिएगा। अगर लिक्विड वाला दे रहे हैं तो पौधे ऊपर से भी बर्न गर्म होता है और लिक्विड फर्टिलाइज़र फिर मिट्टी में डालेंगे तो नीचे से जड़ों को भी गर्मी मिलेगी, तो ज़्यादा गर्मी दोपहर में हो जाती है। तो खाद सुबह सुबह या फिर शाम को दे दीजिए लिक्विड वाली, ये काम आप कर सकते हैं। पानी का वाटरिंग का ध्यान रखिए, बहुत जल्दी आजकल छोटे गमलों में हमारे जो विंटर प्लांट्स हैं लगे हुए होते हैं बहुत जल्दी सूख जाते हैं, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिए। सेमी शेड एरिया में अगर आप प्लेस करना चाहते हैं तो अभी कर दीजिए, लेकिन बिल्कुल शेड में मत रखिएगा कि बिल्कुल ही अब तो हम सेव ही कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। अभी मार्च, आधा मार्च कम से कम आपको जब तक सुबह और शाम की भी गर्मी स्टार्ट ना हो जाए शेड में ना रखें, इनको सेमी शेड में रखें। तो I hope आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर कोई प्लांट परचेस करना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पर फॉलो कीजिए फ्लावर्स एंड किचन गार्डन, वहाँ पर मैसेज कीजिए। I hope मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए बाय, टेक केयर, जय श्री कृष्ण।